भाइयों सलाम, welcome to cricket aur paisa. जी भाईजान, थोड़ा पहले डिस्कस कर लें कि क्या चल रहा है मार्केट के अंदर, ऊपर नीचे। तो लंका इंडिया का आपको बोला था कि माफिया ने कमाना है पैसा, तो अगर अभी मैं आपको लंका का दिखाऊं तो यहाँ पर बतालीस पैसे लंका आ चुका हुआ है आपके सामने, बतालीस पैसे लंका आ चुका हुआ है। और ये मैंने आपको बोला था, और ये कैसा घूमा है, अगर आप मेरे डाई हार्ड फॉलोअर्स हैं तो पैसा तो बॉस मैं आपको बना के दे रहा हूँ। आगे जो इंडिया इंडिया करने वाले हैं, फटी पड़ी है उनकी। मेरे हिसाब से मैंने आपको बोला था कि जहाँ पर हो सके डन कीजिएगा प्रॉफिट, जैसे मैंने किया, क्योंकि पूरा पूरा मैच देखना बैठ के पचास ओवर का आठ आठ घंटे, वो अपना काम नहीं है। हमारा काम है कि जैसे ही बेट हमारी फेवर में आती है, अच्छे प्रॉफिट में, दोनों साइड, एक छोटी साइड प्लस एक बड़ी साइड प्लस। अब मैंने लंका पे पैसे ज़्यादा रखे हुए हैं और इंडिया पे कम रखे हुए हैं। इंडिया जीतता है तो मुझे बीस से पच्चीस परसेंट आएगा, लंका जीतता है तो मुझे पचहत्तर परसेंट आएगा। पहला मैच मैंने नहीं किया था और सेकंड इसलिए किया क्योंकि रिपीट ऑफ हिस्ट्री मुझे दिखी और मैंने उसके अंदर हाथ डाला। कई मैचेस मैं छोड़ देता हूँ, उसकी वजह ये होती है कि अगर नहीं समझ में आ रहे तो किसी ने बाजू नहीं दिया हुआ या बंदूक नहीं रखी हुई कनपट्टी के ऊपर के बहन चोद करना ही करना है, तो अगर नहीं करना तो नहीं करना, पैसे अपने हैं। अगर आप महीने में दस से बारह मैच उठाते हैं तो अगर आप एक लाख का सौदा करते हैं तो दस से बारह पेटी आप उठाते हैं। तो अगर आप कहते हैं जी तीस के तीस मैच हमने करने हैं, तीस दिन के अंदर हम तीस पेटी उठाएंगे, मेरा ख्याल है दस से बारह पेटी आप उठा लें तो वो बेटर रहेगी। अगर आप दस हज़ार के खेलने वाले हैं तो पूरे महीने में अगर आपको प्रॉफिट आता है एक से डेढ़ लाख रुपया तो वो अच्छा है, ना कि आप दस दस लाख रुपए के लिए भागें। दस लाख ये नहीं कह रहा कि नहीं आएगा, once in a blue moon आएगा, एक ही बार वो गाड़ी आएगी और वो गाड़ी सारी ज़िंदगी दोबारा नहीं आने वाली है। ये मेरी बात याद रखिए जी। West Indies versus Australia, West Indies में सीरीज़ अफ्रीका वेस्ट इंडीज़, अफ्रीका जीतेगा, जीत गया। ऑस्ट्रेलिया वर्सेस वेस्ट इंडीज़ ठोक के जीतेगा वेस्ट इंडीज़, जीत गया। अब आ जाते हैं ऑस्ट्रेलिया वर्सेस वेस्ट इंडीज़ पचास ओवर, पचास ओवर में भाव खुल रहा है अट्ठानवे निन्यानवे वेस्ट इंडीज़, अट्ठानवे निन्यानवे वेस्ट इंडीज़ में हम देखते हैं भैया टीमें क्यों ऐसी मतलब के भाव रखा हुआ है, टीमें क्या है, टीमें कुछ गड़बड़ है तभी ऐसा भाव है। तो ये मैंने टीमें निकाली हुई हैं। <clears throat> एवन लुइस हमें यहाँ पे भरपूर फॉर्म में दिख रहे हैं, सेवेंटी नाइन एटी स्कोर किया, बहुत कूटा ऑस्ट्रेलिया को। शाई होप वो कमाल के ओडीआई बैट्समैन, डैरन ब्रावो कमाल के ओडीआई बैट्समैन, और जो शुरू शुरू में ब्रायन लारा से कंपैरिजन इनका हो रहा था, लेकिन काफ़ी ज़बरदस्त cricket खेल रहे हैं डेरन ब्रावो। जेसन मोहम्मद भी एक अच्छी इंक्लूजन है ओडीआई cricket के अंदर। बेटर लग रही है वेस्ट इंडीज़ की मुझे टीम सालों बाद, सालों बाद, मतलब कर्टली एम्ब्रोस वॉल्श की जो जोड़ी थी, कार्ल ऊपर वगैरह, ये जितने भी थे जेकब्स वगैरह, इनके बाद अगर कोई मुझे ओडीआई टीम उससे भी मजबूत लग रही है तो वो ये ओडीआई टीम है। Jason Mohammed, Nicholas Pooran, Kieron Pollard या शॉयरन हिटमायर। अब हिटमायर को आप बाहर कैसे बिठा सकते हैं, फेबियन एलन को आप बाहर करें, और मेरा नहीं ख्याल है कि आपको वो हिटमायर और पॉलर्ड को बाहर रखना चाहिए। दोनों में से अगर आप कहते हैं जी एक खेलेगा तो कैप्टन तो खेलेगा ही खेलेगा, मुझे जहाँ तक लग रहा है, क्योंकि कैप्टन है वो। और हिटमायर को नहीं आप बाहर बैठा सकते, आप जेसन मोहम्मद को बाहर बैठाएं। हिटमायर तो आपको इंडिया के अंदर सेंचुरियाँ मार के दे चुके हैं ओडीआई cricket के अंदर, आप कैसे उसको बाहर बिठा सकते हैं। जेसन होल्डर बहुत अच्छे ओडीआई बैट भी हैं और बॉलर भी हैं। फेबियन एलन मेरा नहीं ख्याल है, मेरे फेवरेट प्लेयर थे एक टाइम के ऊपर, अभी भी हैं। और कैनेडियन टी ट्वेंटी के अंदर जब इनको ग्लोबल टी ट्वेंटी में कोई नहीं जानता था, तब से हम इनकी चर्चा कर रहे हैं, दुनिया नहीं जानती थी इन्हें। अब तो खैर बड़े बड़ी टीमें इनको अपने कॉन्ट्रैक्ट्स में पेशावर ज़ालमी जैसी ले चुकी हुई हैं। अल्जारी जोसेफ मुंबई इंडियन के हीरो अल्जारी जोसेफ हमें यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। अकील हुसैन और या हेडन वॉल्श, दोनों ही उम्दा बॉलर हैं। और मेरा ख्याल है ज़्यादा एक्सपीरियंस जो है वो हेडन वॉल्श जूनियर के पास है, तो दोनों में से कोई भी खेले कोई इतना नहीं है। और शेल्डन कॉटरल बॉलिंग थोड़ी सी कमज़ोर है, लेकिन बैटिंग लाइनअप बहुत ज़बरदस्त है वेस्ट इंडीज़ की। बॉलिंग के अंदर लूप होल नज़र आते हैं, जेसन होल्डर के साथ अल्जारी जोसेफ, अल्जारी जोसेफ के साथ शेल्डन कॉटरल, तीन फास्ट बॉलर और एक स्पिनर। और फेबियन एलन को शायद इसलिए खिलाएंगे कि वो स्पिनर है। और हिटमायर को अगर आप बाहर बिठाएंगे तो अपना बहुत नुकसान है इसमें, हिटमायर को बाहर बिठाना मतलब कि मैच चेंजिंग प्लेयर है ये, ये वो प्लेयर है कि मैच चेंज कर सकता है और कहीं ना कहीं वन डाउन मिडल ऑर्डर में बहुत मजबूत प्लेयर। मैथ्यू वेड, जॉश फिलिपी आ गए हैं और मैथ वेड को भी चार साल बाद मौका मिला। मिचेल मार्श बहुत उम्दा परफॉर्मेंस दे रहे थे टी ट्वेंटी के अंदर और एक अच्छे क्रिकेटर हैं दोनों भाई, मार्श और दोनों मार्श ब्रदर, शॉन मार्श और मिचेल मार्श। मोजेस हेनरिकेस, पता नहीं कौन सी पर्ची चल रही है मोजेस हेनरिकेस की कि हर जगह इनको घुसाया जा रहा है। और मैं समझता हूँ कि बड़े अच्छे अच्छे प्लेयर हैं ऑस्ट्रेलिया के अंदर। मोजेस हेनरिकेस टी ट्वेंटी में नज़र आते हैं, समझ आती है। वनडे cricket के अंदर अच्छी परफॉर्मेंस देनी पड़ेगी मोजेस हेनरिकेस को अपनी जगह बनाने के लिए। बेन मैकडर्मट, ये भी एक टी ट्वेंटी के प्लेयर जो हैं वो ओडीआई में नज़र आ रहे हैं। Alex Carey, one of my favourite players, India के अंदर खड़े होके सेंचुरियाँ जब किसी ने भी नहीं सोचा था बनाएगी, हमने आपको बताया था कि ये प्लेयर सेंचुरी भी मार सकता है और इन्होंने मारी भी। तो एलेक्स कैरी हमें यहाँ पे नज़र आ रहे हैं, एश्टन एगर नज़र आ रहे हैं, मिचेल स्टार्क एश्टन एगर आजकल बहुत खेल रहे हैं, अब वो बातें तो नहीं रही हैं शेन वॉर्न वाली, ना वो नेथन हॉरेट्स वाली, आ, तो कहीं ना कहीं एश्टन एगर को इसलिए मौका मिल रहा है। Zampa, Mitchell Starc, Zampa, Hazlewood, Behrendorff, बहुत स्ट्रॉन्ग बॉलिंग लाइनअप है, फास्ट बॉलिंग मिचेल स्टार्क और Hazlewood, Hazlewood one of my favourite. Mitchell Starc ने बहुत अच्छी उम्दा परफॉर्मेंस दी, छः बॉलों पे इन्होंने नहीं रन बनने दिए एंड्रे रसल के ख़िलाफ़। तो लेकिन बहरहाल टी ट्वेंटी के नई bowler Mitchell Starc ODI test cricket के बहुत ज़बरदस्त बॉलर है और बेहरेनडॉर्फ को जल्दी से अपनी जगह बनानी पड़ेगी क्योंकि रिचर्डसन, टाई वगैरह बहुत प्लेयर हैं जो इस स्पॉट के लिए लड़ रहे हैं। <clears throat> तो भैया मैं आपको ये बता दूं कि वेस्ट इंडीज़ और ऑस्ट्रेलिया का स्क्वाड आपस में टकराता है। अगर वेस्ट इंडीज़ की बैटिंग लाइनअप मजबूत है तो ऑस्ट्रेलिया की बॉलिंग लाइनअप मजबूत है। यहाँ पे अगर हम देखें तो रेड भी वो ही माफिया खोल रहा है कि माफिया भी इस वक्त जो रेड खोल रहा है वो ये खोल रहा है कि दोनों टीमें बराबर हैं, एक की बॉलिंग मजबूत है तो एक की बैटिंग मजबूत है। ध्यान से खेल लीजिएगा, ध्यान से खेल लीजिएगा, बिग लॉसेज वाली ये सीरीज़ है। टी ट्वेंटी के अंदर आपको हेल्प कर दी, ये है ओडीआई cricket. ओडीआई cricket के अंदर Australia are champions. Australia cricket की क्या बात है, अगर बात की जाए पचास ओवर cricket की, तो पचास ओवर cricket के अंदर ऑस्ट्रेलियंस आर चैम्पियंस और ऑस्ट्रेलिया जो है, और वेस्ट इंडीज़ की बात की जाए, वेस्ट इंडीज़ बहुत ही कमज़ोर टीम है वनडे cricket के अंदर। तो वनडे cricket के अंदर कमज़ोर होने की वजह ही वेस्ट इंडीज़ की ये है कि टी ट्वेंटी प्लेयर ज़्यादा को ये प्रेफर करते हैं और प्लेयर्स इनके, और ओडीआई cricket के अंदर ठहर के खेलना होता है। लेकिन इस बार वेस्ट इंडीज़ का मैंने क्यों बोला कि मुझे बहुत ज़बरदस्त बैटिंग लाइनअप लग रही है कि Darren Bravo, Shai Hope, Hetmyer, ये खड़े होके खेलने वाले, जेसन मोहम्मद, ये खड़े होके, अभी एक और प्लेयर है मेरे ज़हन में नहीं आ रहा यार, बहुत उम्दा प्लेयर है वो, वो मेरे ज़हन में नहीं आ रहा, उसको भी मौका नहीं इन्होंने दिया। टेस्ट में खेलता है वेस्ट इंडीज़ की तरफ से, मेरे ज़हन में अभी नाम नहीं आ रहा उसका। काफ़ी ज़बरदस्त वो बैट्समैन में है और बॉलिंग भी करता है साथ, तो वो कहीं ना कहीं मिसिंग है भाई यहाँ पे वेस्ट इंडीज़। और अगर मैं कहूँ कि भाव ये खुलना चाहिए था, थोड़ा सा थोड़ा सा भाव वेस्ट इंडीज़ की फेवर में है क्योंकि Australia is a good one day team, लेकिन इनएक्सपीरियंस वनडे टीम है, इसलिए मैं ज़्यादा नहीं जाऊँगा, सिर्फ इस वजह से कि वेस्ट इंडीज़ एक कमज़ोर टीम है वनडे cricket में, तो भाव जो है वो थोड़ा सा वेस्ट इंडीज़ की फेवर में है, ज़्यादा नहीं, बिल्कुल इंच बाय इंच फेवर में है। तो अगर नेक टू नेक इनको ले लेकर आया जाए, मुझे जहाँ तक लगता है पहले ओडीआई के अंदर वेस्ट इंडीज़ जो है वो कुछ कमाल दिखा सकती है। जी हाँ, पहले ओडीआई के अंदर कुछ कमाल वेस्ट इंडीज़ दिखा सकती है, वेस्ट इंडीज़ जीत भी सकती है। सेकंड ओडीआई की बात की जाए तो ऑस्ट्रेलिया उम्मीद है कि कम बैक करेगी। मैं इस सीरीज़ में टोटल परफेक्ट नहीं हूँ, कॉन्फिडेंट नहीं हूँ, क्योंकि ये बहुत ही अजीब टीम है, इनएक्सपीरियंस्ड। एक साइड से ऑस्ट्रेलियन बैटिंग लाइनअप है और दूसरी साइड से बॉलिंग लाइनअप, नए प्लेयर खेल रहे हैं जिनको पहली दफ़ा मौका मिल रहा है, कईयों को काफ़ी अरसे बाद मिल रहा है, तो कौन क्या परफॉर्मेंस देगा, क्या कहेगा, मेरे लिए बहुत मुश्किल है इस सीरीज़ को प्रेडिक्ट करना। लेकिन फिर भी मेरी कोशिश होगी कि प्रेडिक्ट करूं तो वेस्ट इंडीज़ को पहला मैच जीतना चाहिए, ऑस्ट्रेलिया को कम बैक करना चाहिए और तीसरे मैच में जो इनका फाइनल हो उसके अंदर वेस्ट इंडीज़ शायद कोई घोड़ा जो है वो उड़ाने में <clears throat> कामयाब हो जाए और एक थर्ड ओडीआई में एक अच्छी पार्टनरशिप देखने को मिले जब विकटें स्टार्ट में गिरें और वेस्ट इंडीज़ वहाँ से कम बैक करे तो ऑस्ट्रेलिया आपको फुल फेवरेट मिले, वहाँ पे आप खा सकते हैं थर्ड ओडीआई में। फर्स्ट ओडीआई के अंदर वेस्ट इंडीज़ पसंद मुझे है, लेकिन अगर मैं कहूँ कि हंड्रेड परसेंट, जैसे मैंने आपको हंड्रेड परसेंट बताया था वेस्ट इंडीज़ जीतेगा ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़ टी ट्वेंटी सीरीज़, वैसे कॉन्फिडेंस में नहीं हूँ मैं, बार बार कह रहा हूँ, लेकिन फिर भी मुझे जहाँ तक लग रहा है वेस्ट इंडीज़ ये सीरीज़ शायद उठा ले, और अगर नहीं भी उठाता तो पहला वनडे जीत के सेकंड ऑस्ट्रेलिया को जिता के थर्ड के अंदर ये ला के लड़ सकते हैं। और बाकी टॉस जब होगा शायद मैं टीम बदल, क्योंकि toss is the most important thing in cricket. ये भी मैं आपको समझाऊंगा बैटिंग कोर्स के अंदर। अभी मेरी वो वीडियोस एक हफ़्ते बाद आएंगी, अभी तैयार कर रहा हूँ मैं वो वीडियोस, तो एक हफ़्ते बाद पोस्ट होंगी पार्ट बाय पार्ट, तो उसको लाजमी आप लोग देख लीजिएगा। तो ये मैं आपको बता चुका हूँ कि सीरीज़ में क्या होने वाला है। इंडिया लंका के अंदर भी आपको आपके भाई ने बिल्कुल सही कहा कि भाईजान खिचड़ी पकेगी और भरपूर बिरयानी खाने को भी मिल सकती है, और वो मिल रही है आज के मैच में हमें। बाकी तमिलनाडु लीग टी एन पी एल कि अगर आप लोगों को वीडियो चाहिए तो अगर इस वीडियो पे 300 लाइक्स हुए तो वो वीडियो मैं पोस्ट कर दूंगा आप लोगों के लिए कल या परसों सुबह। तो अगर आप देखना चाहते हैं तमिलनाडु प्रीमियर लीग में क्या होने वाला है और क्या हो सकता है, तो काइंडली इस वीडियो को 300 लाइक से ऊपर लेकर जाएं। जैसे ही होंगे वीडियो मैं आपके लिए टी एन पी एल की लेकर आऊँगा। West Indies Australia, chance for West Indies, दुनिया की बेस्ट साइड ऑस्ट्रेलिया के बेशक प्लेयर अच्छे नहीं हैं, लेकिन एक स्पिरिट है ऑस्ट्रेलिया की ओडीआई cricket में, तो उसको पकड़े। चलता हूँ भाइयों, खुदा हाफिज़, खुदा हाफिज़।